कीवी में विटामिन सी अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें potassium, vitamin E, sodium, fibre, copper और एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा भी पाई जाती है। यह शरीर की इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। सही वजह से अनेक प्रकार की बीमारियों के लिए भी अधिक लाभकारी है। नमस्कार किसान मित्रों, आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel action 504 में। किसान मित्रों, आज के वीडियो में हम कीवी की खेती कैसे करते हैं तथा भारत में उगने वाली कीवी की किस्में, कीवी के लिए खेत की तैयारी कैसे करें, कीवी की खेत में उर्वरक की मात्रा कितनी डालनी चाहिए, कीवी के पौधे की रोपाई का समय और तरीका बताएंगे, कीवी के पौधे की सिंचाई कैसे की जाती है तथा इसमें कमाई कितनी हो जाती है। चलिए शुरू करते हैं। कीवी की खेती की मिट्टी के लिए उचित जल निकासी वाली भूमि की ज़रूरत होती है। हल्की अम्लीय गहरी दोमट मिट्टी में भी इसकी खेती की जा सकती है, अधिक उत्पादन किया जा सकता है। भूमि का पीएच मान पाँच से छः के माध्यम होना चाहिए। कीवी अधिक तापमान वाली फसल के लिए उपयुक्त नहीं है। कीवी के पौधे 15 डिग्री तापमान पर अच्छे से अंकुरित होते हैं। पौधे पर फल विकास के लिए पाँच से सात डिग्री तापमान चाहिए, यानी बहुत अधिक ठंड का मौसम होना चाहिए। कीवी की उन्नत किस्में की बात करें तो भारत में कलम या ग्राफ्टिंग विधि द्वारा तैयार करते हैं। भारत में उगाई जाने वाली कीवी की चार अच्छी किस्में, पहले नंबर पर है मोंटी। ये रोपाई के 180 से 190 दिन के पश्चात तोड़ाई के लिए तैयार हो जाती है। पौधे 8 मीटर तक लंबे होते हैं। एक पौधे से लगभग 80 से 90 किलो फल उत्पाद देता है। दूसरे नंबर पर है एलिसन। ये रोपाई के 160 से 170 दिन के बाद तैयार हो जाते हैं। इसमें भी लगभग 80 से 100 किलो उत्पाद हो जाता है। तीसरे नंबर पे है बुर्नो। बुर्नो में विटामिन सी सबसे अधिक पाया जाता है। ये एक पेड़ में उत्पाद लगभग 90 से 100 किलो तक हो जाता है। चौथे नंबर पे अवार्ड। इसके फल अधिक स्वादिष्ट मीठे होते हैं। ये सबसे अधिक ठंडी जलवायु में उगाया जाता है। एक पेड़ से 60 से 80 केजी उत्पाद हो जाता है। कीवी की खेत की तैयारी की बात करें तो पहले खेत में उगाई गई पुरानी फसल के अवशेषों को नष्ट कर देना चाहिए। इसके बाद मिट्टी पलटने वाले हलों से खेत की गहरी जुताई कर दे। जुताई के बाद खेत में पानी लगा दे। पानी लगाने के कुछ पश्चात खेत में दो से तीन तिरछी जुताई कर दे। इसके बाद खेत को पटा लगाकर भूमि को समतल कर दे। कीवी के पौधे की रोपाई के लिए समतल भूमि एक मीटर चौड़े और दो फीट गहरे गड्ढे तैयार कर लिया जाता है। ये सभी गड्ढे पंक्तियों में तैयार किए जाते हैं। गड्ढे के मध्य पाँच से सात मीटर की दूरी रखी जाती है। तैयार किए गए गड्ढे में जैविक खाद पर्याप्त मात्रा की मिट्टी में अच्छे से मिलाकर गड्ढों में भर देना चाहिए। इसके बाद गड्ढों की सिंचाई की जाती है। इसके बाद इसे पुलाव से ढक देना चाहिए। सभी गड्ढे पौधे रोपाई के दो से तीन माह पूर्व तैयार कर लें।
कीवी के खेत में उर्वरक की बात करें तो गड्ढों में जैविक और रासायनिक खाद की उचित मात्रा देनी ज़रूरी होती है। इसमें पौधे ठीक तरह से विकास करें। खाद की मात्रा को देने के लिए 20 केजी पुरानी गोबर की खाद 50 किलो एनपीके मात्रा को अच्छे से मिट्टी में मिलाकर इसको देना चाहिए। इसके बाद इन गड्ढों के पौधे की रोपाई कर दी जाती है। रोपाई के बाद प्रारंभ में दो वर्ष तक खाद इसी तरह मात्रा में देना होता है। उर्वरक खाद देने के पश्चात पौधे की तुरंत सिंचाई कर देना चाहिए। किसान मित्रों, कीवी के पौधे की रोपाई का समय और तरीके की बात करें तो पौधे की रोपाई ठंडे मौसम में की जाती है। इसके लिए दिसंबर और जनवरी का महीना सबसे अच्छा माना जाता है। कीवी के पौधे को सर्दियों से गिरने वाले पाले से बचाने के लिए इसमें पुलाव से ढक देना चाहिए। कीवी के फल की तोड़ाई की बात करें तो ये लगभग चार वर्ष से अधिक का समय लग जाता है। जब इसके पौधे का फूल खिलने शुरू हो जाता है तो उससे आठ से नौ माह पश्चात फल पक कर तैयार हो जाता है। कीवी की खेती में पानी पर विशेष ध्यान देना होता है, इसलिए प्रारंभिक सिंचाई पौधे रोपाई के तुरंत बाद दी जाती है। गर्मी के मौसम में पौधे को तीन से चार दिन के बाद पानी देना ज़रूरी होता है। ठंड में ये आठ से दस दिन के अंतराल में पौधे को पानी देना चाहिए। किसान मित्रों, यदि कीवी की फसल में लगने वाले रोग की बात करें तो कीवी की खेती में अभी तक किसी तरह के खास रोग देखने को नहीं मिलते हैं, किंतु जल भराव की वजह से जल जड़ गलन रोग देखने को मिलता है। इसलिए किसान भाइयों, जल भराव ना होने दीजिए। किसान मित्रों, कीवी के पौधे से पैदावारी और लाभ की बात करें तो एक हेक्टेयर खेत में करीब 400 से अधिक पौधे लगाया जा सकता है। एक पौधे से 90 से 100 केजी फल उत्पाद प्राप्त हो जाता है। एक हेक्टेयर के खेत में पौधे से चालीस हज़ार से पचास हज़ार के जी की पैदावारी प्राप्त हो जाती है। कीवी का बाजारी भाव की बात करें तो डेढ़ सौ से ढाई सौ रुपये प्रति किलो बिकता है, जिससे किसान भाइयों एक तुड़ाई में बीस लाख तक की कमाई सालाना कर सकते हैं।